दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से प्रमुख खेल और खेलों से संबंधित तथ्यों के भाग पाँच को, जिसके तहत खेलों का खेल ओलंपिक खेल और उसके बाद कॉमनवेल्थ खेल को कवर किया जाएगा। इस सीरीज के पहले चार भाग को कवर करा दिया गया है, जिसके तहत क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, टेनिस जैसे अन्य खेल भी एक चार्ट के माध्यम से और प्रमुख खिलाड़ी चार्ट के माध्यम से कवर कराए हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके पहले आप उन वीडियो को देखें और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस पार्ट के महत्वपूर्ण टॉपिक्स ओलंपिक खेलों की। <clears throat> बात करते हैं ओलंपिक खेलों की। प्राचीन ओलंपिक यूनान के ओलंपिया शहर में, एक सेकंड, ये सुनान नहीं है, ये यूनान है। यूनान के ओलंपिया शहर में सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में प्रारंभ हुए थे। आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ अठारह सौ छियानवे यूनान के एथेंस शहर में हुआ था। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन यहाँ बनता है कि ओलंपिक खेलों की शुरुआत आधुनिक ही पूछी जाती है, तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ अठारह सौ छियानवे में एथेंस शहर से हुआ था। आगे बात करते हैं संस्था की, जो इसकी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी है। इसकी स्थापना की अगर बात करें तो तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को इसकी स्थापना की गई थी। इसके बाद बात करते हैं इसके हेडक्वार्टर की। इसका हेडक्वार्टर लुसाने है, स्विट्ज़रलैंड में। वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट थॉमस बच हैं। कुछ तथ्यों की अगर बात करें तो उन्नीस सौ तेरह में ओलंपिक ध्वज का सृजन हुआ था, लेकिन पहली बार उन्नीस सौ बीस के एडवर्ट ओलंपिक में फहराया गया था। मतलब कि ओलंपिक ध्वज को सबसे पहले किस ओलंपिक में फैलाया गया था, तो उन्नीस सौ बीस के एडवर्ट ओलंपिक में। सृजन कब हुआ था ये मतलब नहीं है, फहराया कब गया था ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बट इस देखिए संस्था की अगर हम बात करें तो ओलम अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति इसकी संस्था है जिसकी स्थापना तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। हेडक्वार्टर लोसाने में और वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट थॉमस बच हैं। आगे बात करते हैं कुछ तथ्यों की। पांच रंगीन चक्र हैं। पांच रंगीन जो चक्र होते हैं उनमें जो कलर होते हैं उनके नाम के बारे में हम आपको बताते हैं। नीला चक्र किसको रिप्रेजेंट करता है? यूरोप को। वहीं पीला चक्र एशिया को, काला चक्र अफ्रीका को, हरा चक्र ऑस्ट्रेलिया को और लाल चक्र उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका को। एक बार फिर से रिवीजन कराते हैं। जो पांच रंगीन चक्र होते हैं उसमें नीला चक्र यूरोप को, पीला चक्र एशिया को, काला चक्र अफ्रीका को, हरा चक्र ऑस्ट्रेलिया को, वहीं लाल चक्र उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका को रिप्रेजेंट करते हैं। उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में ओलंपिक मशाल को जलाने की शुरुआत की गई थी। देखिए 1920, यहाँ आप बताते जा रहे हैं हम आपको, फिर आप याद करवाएंगे। 1920, 1928, ठीक है। 1920 में हमने क्या बताया था? ध्वज के बारे में। मशाल कब जली? 28 में। तो एम्स्टर्डम ओलंपिक से ओलंपिक मशाल को जलाने की शुरुआत हुई थी। इस, इसमें सूर्य की किरणों से प्रज्वलित किया जाता है। जो ये मशाल होती है इसको सूर्य की किरणों से प्रज्वलित किया जाता है। इसके बाद आगे बात करते हैं कि उन्नीस सौ अड़सठ के मैक्सिको ओलंपिक से ओलंपिक शुभंकर मैस्कॉट की शुरुआत कब हुई? 1968, 40 साल बाद मैस्कॉट की शुरुआत हुई। <clears throat> आगे बात करते हैं कि एक ही ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाले पुरुष खिलाड़ी कौन हैं? यूएसए के हैं यानी अमेरिका के हैं, माइकल फिलिप्स, जिन्होंने कुल 28 पदक जीते हैं, जिनमें से 23 स्वर्ण, 3 रजत और 2 कांस्य शामिल हैं। ठीक है, तो ये तीन फैक्ट आपको याद रखने हैं, 1920, 1928, 1968। आगे बात करते हैं कि किस ओलंपिक में सर्वाधिक 55 पदक यानी स्वर्ण पदक, 55 पदक नहीं 55 स्वर्ण पदक जीतने वाला विश्व रिकॉर्ड किस देश के नाम है? तो ये रिकॉर्ड है उन्नीस सौ अंठानवे सियोल ओलंपिक में ये रिकॉर्ड बना था, रूस के नाम है। अभी तक 55 मतलब कि स्वर्ण पदक किसी भी टोटल अगर प्रतियोगिता में जो टोटल लिस्ट बनती है उसमें सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीतने वाला देश अभी भी विश्व रिकॉर्ड किसके पास है? रूस के पास है, जो उन्नीस सौ अट्ठाईस में सियोल, सियोल ओलंपिक में बनाया था। आगे बात करते हैं सरम, समर ओलंपिक की। एक्चुअली जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था होती है ये ओलंपिक में समर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक और 2010 से यूथ ओलंपिक का आयोजन कराती है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं जो सबसे फेमस है और सबसे पॉपुलर है, समर ओलंपिक। अठारह सौ छियानवे में इसकी शुरुआत हुई थी। होस्ट मतलब कि किस किस ने किया है, क्यों ये हमने सम्मिलित किया है, क्योंकि 2020 के और 2016 दोनों ही इंपॉर्टेंट है, और 2024 और 2028 ये भी दो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो होस्टेड की बात करें तो सबसे ज़्यादा यूएस ने 4 बार किया है, यूके ने 3 बार किया है। 2012 लंदन का किया था। एक्चुअली इसको शामिल इसलिए भी किया गया क्योंकि ये MPPSC का क्वेश्चन भी रहा है कि लंदन ने ओलंपिक, समर ओलंपिक को कब होस्ट नहीं किया था। 4 ऑप्शन थे, तो ये क्वेश्चन था। तो मैं आपको क्वेश्चन के माध्यम से पूरा स्पोर्ट्स कवर कराऊंगा, जिसके तहत MPPSC और विभिन्न एग्जामों के सभी क्वेश्चन को सम्मिलित किया जाएगा। यूएस ने 4 बार 1904, 1932, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ छियानवे में होस्ट किया। वहीं यूके लंदन ने 1908, 1948 और उन्नीस दो हज़ार बारह में। एक शायद यहाँ पे अड़सठ दिया था तो वो ऑप्शन नहीं था। जापान उन्नीस सौ चौंसठ में पहली बार होस्ट कर चुका, लेकिन आने वाले समय में 2020 में जापान टोक्यो में होस्ट होगा। बात करते हैं 2020 जापान, जो जापान में आयोजित होने वाले हैं टोक्यो में, वो कौन से नंबर के गेम है? बत्तीसवें नंबर के और समर ओलंपिक है। इसके बाद बात करते हैं 2024 पेरिस में होने वाले हैं, 2028 लॉस एंजल्स में। अब ये तीनों कैसे याद आप रखोगे?
2020 का तो देखिए बहुत पॉपुलर ये चल ही रहा है तो ये, लेकिन कौन से नंबर का है? देखिए 20 32, तो दो है ना, तो 20 से आप 32 याद कर सकते हैं कि दो के बाद तीन आता है। तो बत्तीसवें नंबर के टोक्यो जापान में हो रहे हैं। उसके बाद फिर सीक्वेंस आपको याद ही हो गया तैंतीस और चौंतीस, तो थर्टी थर्ड नंबर के जो होंगे दो हज़ार चौबीस में पेरिस में फ्रांस में होने वाले हैं। फिर आप लॉस एंजल्स जाएंगे तो 2028 में लॉस एंजल्स चलेंगे। इकतीस में जो इससे पहले 2016 में हुए थे वो रियो ओलंपिक हुए थे। भारतीय दल के ध्वजवाहक की अगर हम बात करें तो इसमें अभिनव बिंद्रा थे, और है ना, और पदक तालिका में यूएसए नंबर वन पे थी, वो भारत सड़सठवें नंबर पे था, इसमें दो पदक भारत को मिले थे। ठीक है, आगे बात करते हैं भारतीय ओलंपिक परिषद की। वो अंतर्राष्ट्रीय समिति बताई थी, अब भारतीय भारत की समिति की बात करते हैं। भारतीय ओलंपिक समिति की बात करते हैं, इसकी स्थापना 1927 में की गई थी। प्रथम अध्यक्ष जे जे टाटा हैं, जे जे टाटा थे। भारत ने 1920 में समर ओलंपिक में भाग लिया था। समर ओलंपिक की शुरुआत हमने अठारह सौ छियानवे से आपको बताई थी, लेकिन भारत ने इसमें भाग 1920 से लिया था। वहीं विंटर ओलंपिक में भारत ने 1964 में भाग लिया था। तो ये दोनों डेट याद इंपॉर्टेंट है। भारत ने अभी तक कुल 28 पदक जीते हैं। देखिए ओलंपिक में बात करें तो कोई ज़्यादा पदक भारत ने नहीं जीते हैं, लेकिन इसको अपन गिन सकते हैं। तो भारत ने कुल अभी तक 28 पदक जीते हैं, जिसमें 9 स्वर्ण। अब ये 9 स्वर्ण में आपको पता है 8 हॉकी के हैं और एक अभिनव बिंद्रा वाला है शूटिंग का। 7 सिल्वर, 12 ब्रॉन्ज जीते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा पदक हॉकी में प्राप्त हुए हैं। ओलंपिक में महिलाओं को दूसरे ओलंपिक से शामिल किया गया था, यानी 1900 से। ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली महिला खिलाड़ी का नाम है लरीना ल्याबेनिना ल्याबेनिना। देखिए सर्वाधिक पदक जीतने वाले वो पुरुषों में है माइकल फेल्प्स, वहीं महिला खिलाड़ी में है लरीना लाबेलिना। इन्होंने 18 पदक जिम्नास्टिक में जीते हैं और उन्होंने कितने जीते थे? 28। आगे बात करते हैं प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी मैली। अब भारतीयों के खिलाड़ियों की अगर हम बात करें तो प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी मैली लीला राव। फाइनल में पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला पीटी उषा। देखिए महिला खिलाड़ी पहली है मैली लीला राव और फाइनल में पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला है पीटी उषा। वहीं अगर आगे बात करें कि कोई पदक, सबसे पहला पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला है कर्णम मल्लेश्वरी। देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन बनेंगे कि कोई भी पदक जीतने वाली या पहला भारतीय पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कर्णम मल्लेश्वरी हैं, इन्होंने कांस्य पदक जीता था। वहीं कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली महिला है साक्षी मलिक, 50 किलोग्राम कैटेगरी थी। और प्रथम भाई भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी जिन्होंने बैडमिंटन खिलाड़ी है जिन्होंने पदक जीता, साइना नेहवाल कांस्य पदक जीता, पीवी सिंधु ने सिल्वर जीता। ठीक है, एक बार और रिवीजन कराते हैं कि फाइनल में पहुंचने वाली पहली महिला है पीटी उषा, लेकिन इन्होंने कोई पदक नहीं जीता था। और कोई भी पदक जीतने वाली पहली महिला है कर्णम मल्लेश्वरी। कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली पहली महिला साक्षी मलिक। वहीं प्रथम भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल है, इन्होंने कांस्य पदक जीता था। और वहीं पीवी सिंधु ने सिल्वर जीता था। व्यक्तिगत स्पर्धा में भारतीय स्वर्ण पदक अभिनव बिंद्रा ने हासिल किया। दीपा कर्माकर जिम्नास्टिक स्पर्धा के फाइनल में पहुँचने वाली प्रथम महिला हैं, वह वॉल्ट स्पर्धा में फोर्थ स्थान पर रही थी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की पहली भारतीय महिला सदस्य नीता अंबानी है। तो जो ये फैक्ट थे, कुछ फैक्चुअल भी हमने आपको कवर कर दिए हैं। तो ये था अपना ओलंपिक, समर ओलंपिक। आगे बात करते हैं विंटर ओलंपिक की। विंटर ओलंपिक में बस इंपॉर्टेंट ये है कि कहाँ हुआ था, कहाँ होगा और स्टार्ट 1924 में हुआ था। देखिए कितने साल बाद। सबसे पहले बात करते हैं अठारह सौ छियानवे की। अठारह सौ छियानवे में हमने आपको बताया समर ओलंपिक की शुरुआत हो गई थी। भारत ने 1920 से शामिल लिया, महिलाओं को 1900 से शामिल कर लिया गया था, ठीक है। और विंटर ओलंपिक की शुरुआत 1924 से होती है। कितना डिफरेंस है ये, चौबीस और चार अट्ठाईस साल का। तो अट्ठाईस साल बाद विंटर ओलंपिक की शुरुआत होती है। ट्वेंटी थर्ड जो प्योंगचांग प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में हुए थे, वो 2022 बीजिंग में आयोजित होंगे, चौबीसवें नंबर के। आगे बात करते हैं यूथ ओलंपिक की, जो 2010 में स्टार्ट हुए थे, जैसा कि हमने आपको भी बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और 2018 के ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में आयोजित हुए थर्ड नंबर के, फोर्थ नंबर का भी पता नहीं। आगे बात करते हैं राष्ट्रमंडल खेलों की। ओलंपिक खेलों के पश्चात राष्ट्रमंडल खेल, पुराना नाम द ब्रिटिश एम्पायर खेल है। समारोह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा खेल उत्सव है। यानी ओलंपिक खेल जो होते हैं, जैसे प्रत्येक चार वर्ष में ये भी आयोजित होते हैं, प्रत्येक चार वर्ष में वो भी आयोजित होते हैं। तो ओलंपिक खेलों के बाद अगर कोई खेल सबसे बड़े खेल माने जाते हैं तो वो होते हैं राष्ट्रमंडल खेल। इन्हें विश्व का दूसरा सबसे बड़ा खेल उत्सव माना जाता है। इस खेल समारोह का आयोजन प्रायः दो ओलंपिक खेलों के मध्य किया जाता है। जैसे मान लीजिए 2016 और 2020, तो ये रियो में हुए थे ओलंपिक और ये टोक्यो में होंगे। तो ये बीच का जो चार साल है, इसको डिवाइड बाई टू करोगे तो 2018, तो 2018 में कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन होगा, ठीक है। तो 2018 में कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन कहाँ होगा वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। चलिए शुरुआत की अगर हम बात करें तो राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत 1930 में हैमिल्टन कनाडा से की गई थी। भारत ने पहली बार 1934 में राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था। वहीं अगर ओलंपिक में बात करें तो भारत ने 1920 से भाग लिया था, ठीक है। तो भारत ने पहली बार 1930 में भाग नहीं लिया, 1934 के राष्ट्रमंडल खेलों से भाग लिया। इसका वर्तमान नाम जो पड़ा है राष्ट्रमंडल खेल 1978 से रखा गया, पहले इसका नाम ब्रिटिश एम्पायर खेल था। आगे बात करते हैं ट्वेंटियथ जो 2014 में आयोजित हुए थे वो स्कॉटलैंड में हुए थे। वहीं अगर ट्वेंटी फर्स्ट की अगर हम बात करें 2018 में, ये गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुए थे। इसके डिटेल के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक और बता दें जो 22 में है, 2022 में बर्मिंघम में आयोजित होंगे। आगे चलते हैं इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल, जिनका आयोजन 4 से 15 अप्रैल 2018 के मध्य हुआ था, ठीक है, 4 से 15 अप्रैल। मोटो क्या था? शेयर द ड्रीम्स. ये किसका क्वेश्चन था आपको पता है? क्लैट एग्जाम का, जो एलएलबी के लिए क्लैट होती है उसका एग्जाम का ये क्वेश्चन था कि राष्ट्रमंडल खेलों का मोटो क्या है। मैस्कॉट बोरोबी। भारतीय दल की अगुवाई पीवी सिंधु ने की थी। यहाँ पे जो ध्वजवाहक थी अगुवाई समापन में मैरी कॉम ने ध्वजवाहक थी।
सिंपली पदक तालिका की बात करते हैं। पदक तालिका में सबसे टॉप पर 198 पदकों के साथ ऑस्ट्रेलिया था, उसके बाद इंग्लैंड था और उसके बाद भारत था छियासठ पदक के साथ। ठीक है, इसमें भारत ने 26 गोल्ड, 20 सिल्वर और 20 ब्रॉन्ज जीते थे। लेकिन आप ये नीचे एक लिस्ट में नाम देख रहे हो कनाडा, इसने बयासी पदक जीते लेकिन ये तब भी भारत से पीछे फोर्थ नंबर पे है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो पदक इन खेलों में जो भी पदक तालिका बनती है वो स्वर्ण पदक के हिसाब से बनती है कि जिस भी देश के पास स्वर्ण पदक सबसे ज़्यादा होंगे उसको मेरिट के हिसाब से सबसे ऊपर रखा जाता है। तो यहाँ पे आप पदक तालिका में देख रहे हो स्वर्ण पदक, तो पंद्रह स्वर्ण पदक हैं केवल कनाडा के पास, वहीं भारत के पास छब्बीस स्वर्ण पदक है। इसलिए पदक तालिका में भारत तीसरे नंबर पे है और कनाडा चौथे नंबर पे है। पदक ज़्यादा है कम इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन गोल्ड किसके पास ज़्यादा है इससे इफेक्ट पड़ता है पदक तालिका में। तो भारत का स्थान तीसरा था, छियासठ पदकों के साथ भारत थर्ड नंबर पे था, छब्बीस गोल्ड बीस स्वर्ण, छब्बीस गोल्ड बीस सिल्वर और बीस ब्रॉन्ज। ठीक है, कनाडा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आप IND ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप, WhatsApp group, Facebook group और इंस्टा ग्रुप से जुड़ के पीडीएफ और भी तरह के करंट अफेयर और टॉपिक जो भी हैं, जैसे एक्ट के टॉपिक को कवर कराया जा रहा है अभी, SPORTS तो चल ही रहा है, इसी तरह और भी सब्जेक्ट के टॉपिक को कवर कराया जाएगा और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हिंदी माध्यम में कराई जाएगी। Thank you for watching, have a good day.